सभी दोस्तों नमस्कार, कैसे हो आप? chanakya Niti यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करते हैं सब अच्छे होंगे, जो भी आपको अपना कार्य बेहतरीन कर रहे होंगे। तो आज की सीरीज में करेंगे Haryana Cet Mcq set number 5 के क्वेश्चन। ये सभी क्वेश्चन एग्जाम ओरिएंटेड है जो हम सीरीज में करते आ रहे हैं। तो एक बार आप हमारी पिछली वीडियो जरूर देख लीजिए, क्योंकि उनके अंदर भी हमने काफ़ी एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन किए हैं, तो आपकी बेहतरीन प्रैक्टिस होगी। तो वीडियो आप एंड तक देखेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे तो आपको यहाँ से एक्स्ट्रा पॉइंट भी सीखने को मिलेंगे, क्योंकि हम सभी क्वेश्चन फुल कॉन्सेप्ट के साथ आपके साथ डिस्कस करते हैं। तो आइए दोस्तों, फिर बिना देरी किए आज की वीडियो शुरू कर लेते हैं। अगर आप ईमानदारी से हमें बताएंगे कि सर इस सीरीज़ के अंदर हमने इतने क्वेश्चन सही किए हैं, तो आपको फ्री में इन क्वेश्चनों की पीडीएफ मिल जाएगी, आप कमेंट कर दीजिए, ठीक है। तो आज की वीडियो का पहला प्रश्न आता है, चंडीगढ़ विधानसभा का शिलान्यास कब हुआ? तो चंडीगढ़ विधानसभा का शिलान्यास कब हुआ था? उन्नीस सौ चौवन में, उन्नीस सौ पचास में, उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ इक्यावन में। तो कौन से दौर में चंडीगढ़ विधानसभा का शिलान्यास हुआ? दो अप्रैल उन्नीस सौ बावन के दौर में। दो अप्रैल उन्नीस सौ बावन के दौर में चंडीगढ़ विधानसभा का शिलान्यास हुआ। तो किसके हाथों से शिलान्यास हुआ था चंडीगढ़ विधानसभा का? उस समय कौन थे प्रधानमंत्री? तत्कालीन प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। पंडित जवाहरलाल नेहरू के जरिए इसका क्या किया गया? शिलान्यास किया गया दो अप्रैल उन्नीस सौ बावन को। अगर यहाँ से एक्स्ट्रा जो प्रश्न बनता कई बार, काफ़ी फेमस गार्डन है चंडीगढ़ का रॉक गार्डन, तो रॉक गार्डन कहाँ पर है आपसे पूछे तो आपका जवाब होना चाहिए चंडीगढ़, ठीक है। क्या होना चाहिए? चंडीगढ़ रॉक गार्डन है, ठीक है। हरियाणा पंजाब की संयुक्त राजधानी कौन सी है? चंडीगढ़ है। ये तो चलो बेसिक सा प्रश्न है, सभी जानते होंगे हरियाणा पंजाब की राजधानी कौन सी है? चंडीगढ़ है। नेक्स्ट प्रश्न है, हरियाणा गठन में विधानसभा सीटों की संख्या बताइए। जब हरियाणा बना एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को, तो उस समय हरियाणा असेंबली की कितनी सीटें थी? हरियाणा असेंबली की कितनी सीटें थी ये आपने बताना है। तो हरियाणा असेंबली में सीटों की संख्या कितनी थी? चौवन सीटें, ठीक है ना। उन्नीस सौ छियासठ में चौवन सीटें थी हरियाणा विधानसभा की। उन्नीस सौ सड़सठ में कितनी सीटें हो गई? इक्यासी सीटें हो गई उन्नीस सौ सड़सठ में। उन्नीस सौ सतहत्तर में कितनी सीटों की संख्या हो गई हरियाणा विधानसभा की? नब्बे, जो वर्तमान में भी कितनी है? नब्बे है, ठीक है। नब्बे आंकड़ा है वर्तमान के अंदर भी, और सतहत्तर में ये नब्बे आंकड़ा बना था। अगर आपसे क्वेश्चन अटके पूछा जाएगा तो मैं आपसे पूछ लेता हूँ, हरियाणा गठन में जब एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को हरियाणा बना तो उस समय हरियाणा के अंदर राज्यसभा और लोकसभा सीटों का आंकड़ा बताइए। तो राज्यसभा और लोकसभा सीटों का आंकड़ा क्या था, यानी राज्यसभा और लोकसभा सीटों की संख्या कितनी थी जब एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को हरियाणा बना, हरियाणा गठन के समय। जैसे कि वर्तमान में बात करें, हरियाणा के अंदर लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है? दस है। राज्यसभा सीटों की संख्या कितनी है? पाँच है, ठीक है। तो आपने बताना है एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ का आंकड़ा कितना था लोकसभा और राज्यसभा सीटों का। नेक्स्ट है, दक्षिण एशिया में प्रथम महिला स्मारक। तो दक्षिण एशिया का प्रथम महिला स्मारक बताओ क्या रहेगा? चार ऑप्शन आपके सामने हैं। तो दक्षिण एशिया में प्रथम महिला स्मारक रानी पद्मावती, नूरजहां, रजिया सुल्तान या इनमें से कोई नहीं।
पढ़ने वाले बच्चे जवाब दे देंगे। दक्षिण एशिया का पहला महिला स्मारक था रजिया सुल्तान। रजिया सुल्तान किसकी पुत्री थी? इल्तुतमिश की पुत्री। 1236 से लेकर 1240 तक का इसका टाइम पीरियड था, ठीक है। 1240 में इसकी हत्या हो जाती है मध्य रात्रि को डाकुओं के द्वारा। डाकुओं ने इसको हत्या की थी, ठीक है। काफ़ी बच्चे जानते हैं, काफ़ी इजी प्रश्न है। डाकुओं ने इसकी हत्या की है मध्य रात्रि को कैथल के अंदर। तो कैथल के अंदर रजिया सुल्तान का मकबरा है, ठीक है। रजिया सुल्तान का मकबरा कहाँ पर है? कैथल के अंदर है। बिल्कुल सिंपल प्रश्न है। कैथल हरियाणा के अंदर रजिया सुल्तान का मकबरा। नेक्स्ट है 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या में हरियाणा का स्थान। तो 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या में हरियाणा का भारत के अंदर कौन सा स्थान रहेगा? कौन से नंबर पे था भारत? अठारहवें नंबर पर, उनतीसवें नंबर पर, या इक्कीसवें नंबर पर, या ग्यारहवें नंबर पर? तो 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या में हरियाणा का स्थान रहेगा कौन सा? अठारहवां स्थान। तो अठारहवां स्थान था हरियाणा का भारत के अंदर, किसमें? जनसंख्या में 2011 की जनगणना के अनुसार। अगर आपसे पूछा जाए 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के अंदर हरियाणा का क्षेत्रफल में कौन सा स्थान था, तो आपका जवाब क्या रहेगा? इक्कीसवां, ठीक है ना। इक्कीसवां स्थान था क्षेत्रफल में हरियाणा का भारत में। 2011 की जनगणना के ये आंकड़े हैं। अगर आपसे पूछा जाए लिंगानुपात में हरियाणा का भारत में कौन सा स्थान था, तो ये रहेगा उनतीसवां स्थान, ठीक है ना, 2011 की जनगणना के अनुसार। अगर आपसे पूछा जाए हरियाणा का भारत के अंदर जनसंख्या घनत्व में कौन सा स्थान रहेगा, तो आपसे भी जवाब देंगे तो आपका जवाब होना चाहिए ग्यारहवां स्थान, ठीक है। ग्यारहवां स्थान जनसंख्या घनत्व में हरियाणा का भारत के अंदर था 2011 की जनगणना के अनुसार। नेक्स्ट है हरियाणा में पहली बार राष्ट्रपति शासन कब लागू हुआ? सभी बच्चे जानते हैं और बेसिक सा क्वेश्चन लिया मैंने, लेकिन ये क्वेश्चन क्यों लिया है? क्योंकि यहाँ से जो एक्स्ट्रा क्वेश्चन बनेंगे ना उन पे डिस्कस करेंगे, वो क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। हरियाणा में पहली बार राष्ट्रपति शासन कब लागू हुआ था? कब लागू हुआ था? उन्नीस सौ सड़सठ में। एक नवंबर उन्नीस सौ सड़सठ के दौर में हरियाणा में पहली बार राष्ट्रपति शासन लागू हुआ। अगर आपसे पूछा जाए देश के अंदर पहली बार राष्ट्रपति शासन लागू कब हुआ, तो आपका जवाब होना चाहिए उन्नीस सौ इक्यावन में। कौन से राज्य में? पंजाब में। तो देश के अंदर पंजाब में सबसे पहली बार राष्ट्रपति शासन लागू हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन में। उन्नीस सौ सड़सठ में हरियाणा के अंदर शुरुआत हो गई थी। तीन बार हरियाणा में राष्ट्रपति शासन लागू किया गया, उन्नीस सौ सड़सठ में, उन्नीस सौ सतहत्तर में, उन्नीस सौ इक्यानवे में। तो यहाँ से क्वेश्चन कैसे बनते हैं? जब हरियाणा में पहली बार राष्ट्रपति शासन लागू हुआ तो उस समय हरियाणा के मुख्यमंत्री कौन थे, हरियाणा के राज्यपाल कौन थे, भारत के राष्ट्रपति कौन थे और भारत के प्रधानमंत्री कौन थे।
ठीक है ना। तो हरियाणा के मुख्यमंत्री कौन थे? राव वीरेंद्र सिंह। उस समय हरियाणा के अंदर मुख्यमंत्री कौन थे? राव वीरेंद्र सिंह। जब हरियाणा के अंदर पहली बार राष्ट्रपति शासन लागू होता है तो हरियाणा के अंदर राज्यपाल कौन थे? बी एन चक्रवर्ती। कौन थे? बी एन चक्रवर्ती। उस समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर जाकिर हुसैन। उस समय भारत की प्रधानमंत्री कौन थी? श्रीमती इंदिरा गांधी, ठीक है ना। तो दूसरी बार जब राष्ट्रपति शासन लागू होता है तो उस समय हरियाणा के मुख्यमंत्री कौन बनते हैं? तो उस समय हरियाणा के मुख्यमंत्री थे बनारसी दास गुप्ता, ठीक है, बनारसी दास गुप्ता नोट कर ले। दूसरे राष्ट्रपति शासन में मुख्यमंत्री थे हरियाणा के। और जो राज्यपाल थे वो कौन थे? जयसुख लाल हाथी। तो उस समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे? बी डी जत्ती, ठीक है, बी डी जत्ती उस समय के कार्यवाहक राष्ट्रपति थे भारत के। तो जो प्रधानमंत्री थे वो प्रधानमंत्री कौन थे? मोरारजी देसाई। तो मोरारजी देसाई दूसरे राष्ट्रपति शासन में भारत के प्रधानमंत्री थे, जब हरियाणा के अंदर दूसरी बार राष्ट्रपति शासन लागू किया गया उन्नीस सौ सतहत्तर में। तो तीसरी बार राष्ट्रपति शासन लागू कब किया गया? उन्नीस सौ इक्यानवे में। उन्नीस सौ इक्यानवे में हरियाणा के मुख्यमंत्री कौन थे? तो उन्नीस सौ इक्यानवे में हरियाणा के मुख्यमंत्री थे चौधरी ओम प्रकाश चौटाला, ठीक है ना। सबसे ज़्यादा बार सीएम रहा था चौधरी ओम प्रकाश चौटाला, पांच बार, पांच बार हरियाणा के मुख्यमंत्री रह चुके हैं हरियाणा के अंदर। उस समय राज्यपाल कौन बने थे? तो हरियाणा के अंदर उस समय राज्यपाल थे कौन? धनिक लाल मंडल। उसका नाम क्या था? धनिक लाल मंडल। नोट कर लें, जयसुख लाल हाथी था जो दूसरे राष्ट्रपति शासन में राज्यपाल था, और जो तीसरे राष्ट्रपति शासन में राज्यपाल बने थे कौन थे? धनिक लाल मंडल। और उस समय के हरियाणा के मुख्यमंत्री राज्यपाल हो गए। तो देश के अंदर प्रधानमंत्री कौन थी तीसरे राष्ट्रपति शासन के अंदर? जब हरियाणा में तीसरा राष्ट्रपति शासन लागू हुआ उस समय देश की प्रधानमंत्री कौन थे? तो देश के प्रधानमंत्री थे चंद्रशेखर, ठीक है। और जो राष्ट्रपति थे वो कौन थे? तो राष्ट्रपति कौन थे? रामास्वामी वेंकटरमन, ठीक है। तो, तो रा, रा, रामास्वामी वेंकटरमन कौन थे उस समय के राष्ट्रपति? ये सभी जो डाटा मैंने आपको बताया काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ से कई बार क्वेश्चन बन जाता है, तो आप अच्छी तरीके से सुन लीजिए। अगर आपको कोई भी डाउट रहता है तो कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हैं। नेक्स्ट है, प्रीतम रानी सिवाच किस खेल से संबंधित? अच्छा प्रश्न है, प्रीतम रानी सिवाच किस खेल से संबंधित रहेगी? क्रिकेट से, हॉकी से, बैडमिंटन से, मुक्केबाजी से। तो क्या राइट आंसर हो जाएगा? हॉकी, ठीक है। हॉकी के खिलाड़ी कौन कौन है? रानी रामपाल एक आपके सामने है ही, प्रीतम रानी सिवाच और रानी रामपाल, एक ममता खरब, ठीक है ना। ये महिला खिलाड़ी हैं हॉकी की। एक सरदार सिंह भी हॉकी के युवा कप्तान रहे हैं, ठीक है। भारत की हॉकी के युवा कप्तान कौन थे? सरदारा सिंह। सरदारा सिंह का संबंध कहाँ से था? सिरसा से। तो नेक्स्ट बचता है क्रिकेट के खिलाड़ी हरियाणा से कौन कौन से रहेंगे? तो क्रिकेट के काफ़ी फेमस खिलाड़ी हैं मसूर अली खां पटौदी, ठीक है। पटौदी रियासत के थे ये। पटौदी कहाँ पर है? गुरुग्राम के अंदर। और ये वर्तमान में बात करें तो सैफ अली खान है ना जो बॉलीवुड के अंदर, उसके पिताजी हुआ करते। तो पिताजी थे ये मसूर अली खां पटौदी, किसके? सैफ अली खान के। तो मसूर अली खां पटौदी और कौन थे?
कपिल देव, कपिल देव भी हरियाणा के अंदर कहाँ से थे? चंडीगढ़, ठीक है ना। ये हरियाणा के क्रिकेटर हैं जो कई बार पूछे जाते हैं, फेमस क्रिकेटर हैं। कपिल देव हो गया, और कौन सा था? मशहूर अली खां पटौदी मैंने बता दिया। एक था दोस्तों जोगिन जोगिंदर शर्मा, ठीक है, नाम ध्यान करें जोगिंदर शर्मा, ठीक है। जोगिंदर शर्मा का संबंध बताइए आप कहाँ से है। एक आप जानते हैं वर्तमान में भी खेलता हुआ खिलाड़ी, बॉलर है दोस्तों, भारत का बेहतरीन बॉलर है युजवेंद्र चहल, ठीक है। युजवेंद्र चहल भी एक अच्छा भारतीय खिलाड़ी है, ये हरियाणा से है, हरियाणा के जींद जिले से। नेक्स्ट है बैडमिंटन के खिलाड़ी साइना नेहवाल है दोस्तों। और मुक्केबाजी में कौन कौन से थे? मुक्केबाजी में सुशील कुमार है, एक मनोज कुमार है, एक है ब्रजेंद्र सिंह, ठीक है। ब्रजेंद्र सिंह तो आप सभी जानते होंगे, मुक्केबाजी के बेहतरीन खिलाड़ी, ठीक है, मुक्केबाजी के हैं मनोज कुमार, सुशील कुमार। और आप जानते हैं तो आप भी बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में। हरियाणा की प्रथम फिल्म कब बनी, यानी हरियाणा की पहली फिल्म कब आई थी? उन्नीस सौ अड़सठ में, उन्नीस सौ तिरासी में, उन्नीस सौ चौरासी में। तो आपका जवाब होना चाहिए उन्नीस सौ अड़सठ में धरती फिल्म हरियाणा की पहली फिल्म बनी थी। और जो उन्नीस सौ तिरासी में बनी हरियाणा की फिल्म बनी थी बहू रानी। बहू रानी फिल्म कब बनी? उन्नीस सौ तिरासी में। हरियाणा की ये सफल फिल्म के नाम से जानी जाती है। और हरियाणा की सर्वाधिक सफल फिल्म कौन सी थी? चंद्रावल, ठीक है ना, चंद्रावल फिल्म काफ़ी फेमस फिल्म हुई है हरियाणा की, सर्वाधिक सफल फिल्म उन्नीस सौ चौरासी में बनी है। नेक्स्ट है हरियाणा पावर जनरेशन कॉरपोरेशन की स्थापना बताइए कब हुई है? उन्नीस सौ सतानवे के अंदर, उन्नीस सौ नब्बे में, उन्नीस सौ तिरानवे में, उन्नीस सौ चौरानवे लिख लीजिए यहाँ पर, ठीक है ना, दो बार मिस्टेक से टाइप हुआ है, कोई बात नहीं। तो राइट आंसर बता दीजिए, हरियाणा पावर जनरेशन कॉरपोरेशन की स्थापना कब हुई है? तो कब की गई थी? सत्रह मार्च उन्नीस सौ सतानवे को। कब की गई? सत्रह मार्च उन्नीस सौ सतानवे को हरियाणा पावर जनरेशन कॉरपोरेशन की स्थापना हुई थी। चंडीगढ़ के अंदर इसका मुख्यालय है। कहाँ पर है इसका मुख्यालय? चंडीगढ़ के अंदर है। जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है? चंडीगढ़ में। सत्रह मार्च उन्नीस सौ सतानवे को स्थापना हुई है हरियाणा पावर जनरेशन कॉरपोरेशन। ये किससे संबंधित है? ये बिजली से संबंधित है, क्योंकि चौदह अगस्त उन्नीस सौ अट्ठानवे में इसको दो भागों में बांट दिया गया था। आपसे पूछा जाए कौन कौन से भाग रहेंगे वो, हरियाणा बिजली, हरियाणा बिजली उत्पादन निगम लिमिटेड, ठीक है, हरियाणा बिजली निगम उत्पादन लिमिटेड एक ये भाग रहेगा, एक दूसरा भाग हो जाएगा हरियाणा बिजली वितरण निगम लिमिटेड, ठीक है। ये हरियाणा पावर जनरेशन के दो भाग थे जो चौदह अगस्त उन्नीस सौ अट्ठानवे को बनते हैं, ठीक है। अच्छा प्रश्न ये भी। नेक्स्ट है, अठारह सत्तावन की क्रांति में रोहतक से नेतृत्व किसने किया? बिना ऑप्शन भी जवाब दे सकते हैं, इतना इजी प्रश्न है। अठारह सत्तावन की क्रांति में रोहतक से नेतृत्व करने वाले कौन थे? बिसारत अली, गफूर अली, राव तुलाराम। ऑप्शन काट लीजिए। सबसे पहले राव तुलाराम रेवाड़ी से संबंधित है, गफूर अली आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। तो बिसारत अली बचते हैं, यानी अठारह सत्तावन की क्रांति में रोहतक से नेतृत्व किसने किया था? बिसारत अली ने। तो अठारह सत्तावन की क्रांति में रागड़ों मुसलमान जाति के लोगों ने पानीपत से काफ़ी महत्व महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, ठीक है। काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका अठारह सौ सत्तानवे क्रांति से निभाने वाले कौन थे? पानीपत के रागड़ो मुसलमान। नेक्स्ट आता है आपके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न, हरियाणा राज्य कर्मचारी हरियाणा राज्य कर्मचारी चयन आयोग का गठन कब हुआ? तो हरियाणा राज्य कर्मचारी चयन आयोग का गठन बताइए। सभी न्यूज में सुनते हैं, सभी जानते हैं इनके बारे में, लेकिन स्थापना नहीं पता होगा। हरियाणा राज्य कर्मचारी चयन आयोग की स्थापना कब हुई, या एच एस एस सी की स्थापना पूछ रहा है, ठीक है। कब हुई थी बताइए? अट्ठाईस जनवरी उन्नीस सौ सत्तर को। कब हुई है? अट्ठाईस जनवरी उन्नीस सौ सत्तर को स्थापना हुई है। तो हरियाणा के अंदर एच एस एस सी के चेयरमैन कौन है वर्तमान में? आप सभी जानते हो कि कौन है? भोपाल सिंह खत्री। तो इसका मुख्यालय कहाँ पर है? पंचकूला में। हेडक्वार्टर कहाँ पर है? पंचकूला के अंदर है हरियाणा राज्य कर्मचारी चयन आयोग का। तो नेक्स्ट है, चंद्रगुप्त मंदिर किसके द्वारा बनवाया गया? इसका जवाब सभी साथी कमेंट बॉक्स में देंगे। अच्छा प्रश्न है, चंद्रगुप्त मंदिर है जो किसके द्वारा बनवाया गया है बता दीजिए आप। अगर आपको वीडियो में कुछ भी कमी दिखती है ये भी आप कमेंट बॉक्स में बताइए, ताकि हम आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में बेहतरीन कंटेंट शेयर कर सकें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।